जय हिंद। पुनः एक और वीडियो के साथ C U E T P G दो हज़ार तेईस के एंट्रेंस एग्जामिनेशन का शेड्यूल आया है वेबसाइट पर। किस दिन में, कौन सी शिफ्ट में, किस सब्जेक्ट की होनी है प्रवेश परीक्षाएं, उसको लेकर आई है जानकारी वेबसाइट पर। साथ ही साथ आप अपना प्रोविजनल Admit Card डाउनलोड भी कर सकते हैं, जिसमें आपको आपके एग्जामिनेशन किस शहर में, किस सिटी में होंगे इसकी जानकारी मिल जाएगी और साथ ही साथ आपका एग्ज़ाम कौन सी डेट में होगा इसकी जानकारी मिल जाएगी। एग्जैक्ट वेन्यू क्या होगा ये मालूम नहीं चलेगा और साथ ही साथ आपको आपकी शिफ्ट भी मालूम चल जाएगी, क्योंकि तीन शिफ्ट में एग्ज़ाम होने हैं लास्ट ईयर की ही तरह C U E T P G के लिए। दो हाँ चार पेज का नोटिफिकेशन आया है जिसमें शेड्यूल की जानकारी है और ये वीडियो लंबा होने वाला है क्योंकि लगभग सौ से ज़्यादा सब्जेक्ट है, सभी का शेड्यूल आया है। सौ मिनट तो नहीं लगेंगे, लगभग पाँच सात मिनट तो लग ही जाएंगे और थोड़ा तेज़ी से कोशिश करूंगा आपको बताने की। और वीडियो देखने के बाद में या वीडियो देखते वक्त में कोई डाउट हो, सवाल हो, शंका हो इन्फॉर्मेशन को लेकर तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा और कोई और जानकारी आप चाहते हो तो कमेंट करके वो बता दीजिएगा, ठीक है। एग्ज़ाम स्टार्ट है पाँच जून से, पाँच जून दो हज़ार तेईस से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे और सत्रह जून दो हज़ार तेईस तक एग्ज़ाम ख़त्म होंगे, ठीक है। तो अब शुरू करते हैं शुरुआत से। पाँच जून को जिन सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है हम उसकी बात कर लेंगे। पहली शिफ्ट है सुबह सुबह की, यानी कि आठ बजे के आसपास का पेपर होगा, आठ साढ़े आठ का। तो सुबह की पहली शिफ्ट में जिनका एग्ज़ाम होगा पाँच जून को, ऐसे बताऊं तो बहुत देर हो जाएगी, तो मैं आपको केवल डेट वाइज बता देता हूं कि किस डेट में किस किस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम होगा और किस शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा, ये तो आपको Admit Card से मालूम चल ही जाएगा, ठीक है। तो शिफ्ट नहीं बताएंगे, केवल आपको सब्जेक्ट बता देते हैं, ठीक है। पाँच जून को जिन सब्जेक्ट का एग्जाम होगा उनके नाम है ज्योतिष, जिसको हम जो संस्कृत के अंदर आता है, ठीक है ना, ज्योतिष है। बी एड जिन्होंने अप्लाई किया है लैंग्वेज सब्जेक्ट से उनका है, पब्लिक हेल्थ का है, म्यूजिक में और Odia, mathematics, medical laboratory and technology, ठीक है। इसी के साथ और भी सब्जेक्ट हैं, साहित्य है और इसमें है अलंकार विज्ञान, Shukla Yajurveda, commerce, public health, painting, camera कम देख पाऊंगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है, nano electronic material science, water engineering and management, ठीक है। ये सेकंड शिफ्ट की है। थर्ड शिफ्ट की बात कर लेते हैं। थर्ड शिफ्ट पाँच जून को पेपर होगा जिन बच्चों का, उनका सब्जेक्ट है हिंदू स्टडीज़ जो कि बाइलिंगुअल भाषा में होगा, फिर है डांस, फ्रेंच भाषा, Tamil, civil structure and transportation, transport engineering, zoology, in subject के एग्जाम है, ठीक है। तो पाँच जून के ये एग्ज़ाम है अलग अलग शिफ्ट के, और हाँ यही है। और जोलॉजी भी पाँच जून को ही होना है। छः जून के एग्ज़ाम की बात कर लेते हैं। छः जून को जिन सब्जेक्ट के एग्ज़ाम होंगे उनके आप नाम सुन लीजिए ध्यान से।
ये है वेदांता, फिर है इकोनॉमिक्स, स्पोर्ट्स साइकोलॉजी, प्रयोजनमूलक Hindi, medical laboratory and technology. ये एग्ज़ाम फिर से है क्योंकि बच्चे ज़्यादा होंगे या फिर सब्जेक्ट का कोड भी क्योंकि एक ही है, ठीक है, बच्चे ज़्यादा होंगे इसके अंदर। फिर अगले दिन का ही यानी कि छः जून को सेकंड शिफ्ट में जिनका एग्ज़ाम होगा उन सब्जेक्ट के नाम है जैन दर्शन, साहित्य यानी कि संस्कृत ओनली, फिर है इसमें disaster studies, applied arts, Spanish, इसको हम स्पेनिश भी बोलते हैं, और केमिस्ट्री। छः जून थर्ड शिफ्ट जिस सब्जेक्ट के एग्जाम होंगे उनके नाम हैं व्याकरणा एवं शब्द बोधा, ये बी एच यू का सब्जेक्ट है इसलिए नाम थोड़े अजीब और लंबे चौड़े हैं इनके। फिर है आपका music in Karnataka, Bengali, Japanese, Urdu journalism, dairy technology, life science और कृष्णा यजुर्वेदा संस्कृत, ये भी बी एच यू का ही सब्जेक्ट है, ठीक है। तो ये मैंने आपको छह जून के सब्जेक्ट बताए। सात जून को जिन सब्जेक्ट के एग्जाम होंगे उनके हैं नाम ये। पहली शिफ्ट सुबह की जिसमें है पालिता सिद्धांत ज्योतिष, B Ed language, history, Kashmiri, chemical terminal and polymer engineering. Second shift third day सात June, poetry and crimes, Assamese, Khasi, Kokborok, Persian, Punjabi और computer science and information technology, ठीक है। Third day third shift, biochemistry, Indo Tibetan, English, ठीक है। अब चलते हैं अगले दिन में जो कि है आठ जून की डेट, ठीक है। डेट को बार बार रिपीट नहीं कर पाऊंगा, ध्यान रखिएगा। आठ जून को जिनके एग्जाम है जिन सब्जेक्ट के, सुबह की पहली शिफ्ट, नाम है पहला धर्म विज्ञान, yoga, plastic arts, political science, Rabindra Sangeet, M P T, statistics, Sanskrit Shastri B Ed वाला जिन्होंने अप्लाई किया, ठीक है, सॉरी संस्कृत शास्त्री का ये नहीं है, ये अगले दिन में यानी कि नौ जून को पेपर होना है, आठ जून में नहीं है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। संस्कृत शास्त्री का पेपर आठ को नहीं नौ जून को होना है। स्टैटिस्टिक्स है और एम पी टी है, रविंद्रा संगीत है, पॉलिटिकल साइंस है, प्लास्टिक आर्ट्स है, योगा है और धर्म विज्ञान है। आठ जून को पहली शिफ्ट में पेपर। आठ जून की सेकंड शिफ्ट के पेपर होंगे सामवेदा, बी एड, ध्यान रखें ओनली बी एड है इसमें। पाश्तो कोड देख लेंगे सब्जेक्ट का ध्यान से, सभी सब्जेक्ट कोड दिए गए हैं। पाश्तो, नैनो साइंस, संस्कृत शास्त्री, फिर क्योंकि बड़ी कॉमन डेट शीट है। आठ जून की थर्ड शिफ्ट में जिनका एग्जाम होगा पुराणितिक्स, जर्नल और फिजिकल एजुकेशन, मराठी, पाली, संथाली, ये हो गए, ठीक है। नौ जून को जिन सब्जेक्ट का पेपर होगा, नौ June third shift, Santhali, Vedanta, Italian, architecture, environmental science. नौ जून सेकंड शिफ्ट पेपर, शिक्षा शास्त्री बीएड, हिंदी, जो एमए हिंदी अप्लाई करे हैं उनकी बात कर रहा हूँ, ठीक है, linguistic, food engineering and technology. नौ जून को पहली शिफ्ट जिनके एग्जाम होंगे, सब्जेक्ट के नाम है शिक्षा शास्त्री B Ed, agri business management, L L M, M Ed और चाइनीज। अब आते हैं दस जून को जिनके पेपर होंगे उनके नाम है दस जून पहली शिफ्ट। हाँ, ये लंबा चौड़ा है, क्यों दिया है भाई, हाँ ये ठीक है। दस जून को पेपर होगा सोशोलॉजी, संस्कृत और एटमॉस्फेयर साइंस। मैंने पहले ही कहा था वीडियो लंबा होगा और सब्जेक्ट के कोड बहुत ज़्यादा है तो पढ़ने में समय लग रहा है। और ये कौन सी डेट थी भूल गए, हाँ दस जून सेकंड शिफ्ट के जिनके एग्जाम होंगे, बौद्ध दर्शन या बौद्ध studies, ancient Indian history, culture and archaeology, Korean, Malayalam, Manipuri, electronic communication and information engineering, applied microbiology and micrology, soil science, soil and water conservation, ठीक है। ये सेकंड शिफ्ट दस जून। दस June third shift, mass communication and journalism, anthropology, Korean, soil science and soil water conservation, ठीक है। देखिए सब्जेक्ट कोड भी है, ये आपके डिपेंड करेगा Admit Card कौन सी शिफ्ट में आता है, क्योंकि बच्चे ज़्यादा हैं इसीलिए बांटा गया है, ठीक है। दस जून को थर्ड शिफ्ट में लास्ट पेपर है, आर्ट है, आर्ट एथिक्स का, आर्ट एंड एथिक्स का, ठीक है। अब आते हैं अगले डेट में, जो कि कौन सा एग्जाम है, हाँ देखिए डेट ऊपर नीचे हो जाती है, ग्यारह जून। ग्यारह जून को जिनका पेपर होगा पहली शिफ्ट में एमएड है, सोशलो साइकोलॉजी है, दो ही पेपर होंगे, ठीक है, दो ही सब्जेक्ट के हैं इसमें। ग्यारह जून सेकंड शिफ्ट में, ग्यारह जून सेकंड शिफ्ट में और बच्चों के पेपर भी होंगे। Indian knowledge system, history of arts, Sanskrit, electronics, power and engineering, botany, व्याकरण, सॉरी व्याकरण अगले दिन में है, बॉटनी ही है, ठीक है ना। थर्ड शिफ्ट है स्टैटिक्स, एग्रीकल्चरल साइंस, अरबिक। बारह जून, बारह जून को पेपर होगा ज्योतिष, B Ed, humanity and social science, fine arts, material science and technology. Second shift geography, textile engineering, nano science, animal science. मैं डेट को छोड़ सकता था, आपको तकलीफ ना हो इसीलिए मैं आपको डिटेल में बता भी रहा हूँ। थर्ड शिफ्ट शिक्षा आचार्य एमएड, डेव डेयरी Dev and labour studies, fine arts, mesology, nano science and nano technology, agro forestry और फिजिक्स। ठीक है, ये सब्जेक्ट है बारह जून के। तेरह जून पहली शिफ्ट, तेरह जून पहली शिफ्ट में एग्जाम होगा जियोलॉजी और अर्थ साइंस। तेरह जून सेकंड शिफ्ट में एग्जाम होगा जिन विषयों का उनके नाम है applied geography and geo informatics, physical education and pharmacy. Third shift में एग्जाम होगा applied geography and geo informatics, hospital management, philosophy, German, forensic science and geography. अगला दिन यानी कि चौदह जून को जिन सब्जेक्ट के पेपर होंगे उनके नाम है चौदह जून में फर्स्ट शिफ्ट में है, पहला है एंथ्रोपोलॉजी, दूसरा है होम साइंस, तीसरा है लिंग्विस्टिक, फोर्थ है मैकेनिकल इंजीनियरिंग और फिफ्थ है बायो इंफॉर्मेटिक्स। ठीक है, सेकंड शिफ्ट में होगा ancient Indian history, culture and archaeology, textile design, theatre, French, Telugu and criminology. Third shift M A education, yoga, geography, plant biotechnology, atmosphere science, ध्यान रखिएगा। ठीक है, पंद्रह जून फर्स्ट शिफ्ट। चौदह को मैंने आपको बता दिया कि नहीं बताया, एक बार हम भी देख लेते हैं, ऊपर नीचे ना हो जाए। हाँ, चौदह जून का हो गया है। पंद्रह जून, पंद्रह जून को पेपर है। हाँ, लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस पहली शिफ्ट है, sports, psychology, theatre, nano science and nano technology, architecture, biochemistry, forensic science. ठीक है, ये पेपर होगा आपका फर्स्ट शिफ्ट में पंद्रह जून को। पंद्रह जून सेकंड शिफ्ट के पेपर होंगे इस प्रकार से। हाँ, पंद्रह जून सेकंड शिफ्ट में होगा dev and labour studies, music में होगा हिंदुस्तानी, वाटर इंजीनियरिंग मैनेजमेंट और food science and technology. Third shift में एग्जाम होगा जिन सब्जेक्ट के वो है, कहा गई, हाँ थर्ड शिफ्ट ये है plant biochemistry, horticulture, textile design, philosophy, home science, hospital management और बीएड मैथमेटिक्स। जिन्होंने अप्लाई किया है बीएड में मैथमेटिक्स से, यानी कि साइंस वाले बच्चे, उनका एग्जाम होगा पंद्रह जून को। ठीक है, अब आते हैं सोलह जून, उसके बाद सत्रह यानी कि सेकंड लास्ट डे। सोलह जून फर्स्ट शिफ्ट को एग्जाम होगा। बारह मिनट हो चुके हैं जानता हूं। Agri business management, B Ed in science, dance, Russian, Urdu, dairy technology. सोलह जून सेकंड शिफ्ट का पेपर होगा data science and artificial intelligent, cyber security and computer science, ये एक ही सब्जेक्ट है पूरा। कोड नंबर है M T Q P zero four. ठीक है, अगला सब्जेक्ट है इसी में पेंटिंग, फिर है डिजास्टर स्टडीज और लास्ट में वेदांता। सोलह जून थर्ड शिफ्ट में जिनका एग्जाम होगा M A education, social work, Chinese और एग्रो और ये एग्रो फॉरेस्ट्री, ठीक है। लास्ट डे पहली शिफ्ट, और लास्ट डे में यानी कि सत्रह जून को केवल पहली शिफ्ट में एग्जाम रखा गया है, बाकी सेकंड और थर्ड शिफ्ट में कोई एग्जाम नहीं है। आगमा जो आपने पढ़ा होगा कभी आगम साहित्य के विषय में, ये भी बी एच यू का ही सब्जेक्ट है और आगम यानी कि जैन साहित्य, जैन दर्शन का ये पार्ट है, आगम का पेपर है। और फिर है न्याय वैशेषिक का, ये भी बी एच यू का ही संस्कृत का है। General M B A, Bhutia language, Garo language, Gujarati language, Kannada, Lepcha, Limbu, Nepali, Prakrit, इन लैंग्वेजेस के पेपर है सत्रह जून सुबह की पहली शिफ्ट में, ठीक है। ये है शेड्यूल वाइज आपका वो Admit Card आपका चौबीस या अड़तालीस घंटे पहले ही वेबसाइट पर आएगा, हो सकता है बहत्तर घंटे पहले भी आ जाए, वो आपकी किस्मत जो भी होगा। और जिस भी सब्जेक्ट में आपने अप्लाई किया है कमेंट करके जरूर बताइएगा। पुराने क्वेश्चन पेपर तो मेरे पास नहीं है, ना ही पूछिएगा। और यदि आपने अच्छे से ग्रेजुएशन किया है और खासकर थर्ड ईयर को अच्छे से पढ़ा है तो एग्जाम को पास कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और जनरल स्टडीज़ को ध्यान से देखिएगा, रीजनिंग को देखिएगा, मैथ को देखिएगा और इंग्लिश हिंदी का ग्रामर और व्याकरण जरूर देखिएगा। दो से तीन पैराग्राफ आएंगे पेपर वन में, उसको ध्यान से अटेंड करिएगा, टाइम बचाइएगा, टाइम को मैनेज करिएगा। और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। वीडियो लंबा हो गया, स्लो हो गया, क्या करें, सब्जेक्ट ही इतने। जब मैं आपको लिंक दूंगा पी डी एफ फाइल का तो आपको भी समस्या हो सकती है सब्जेक्ट को खोजने में, तो अपने सब्जेक्ट को खोजिएगा कोड के साथ में, क्योंकि कोड कॉमन नहीं है, सब्जेक्ट कॉमन हो सकता है, इसका ध्यान रखिएगा। आपने अपना समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूं अगले वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, सलाम।